Class two subject science lesson one the earth पृथ्वी। आइए इसके बारे में और पढ़ें। पृथ्वी ग्लोब, वायुमंडल, भूमि, मैदान, रेगिस्तान, जंगल, पहाड़ियाँ और पर्वत, घाटी, तट, ध्रुवीय क्षेत्र, जल, नदी, झीलें, समुद्र, महासागर। ज्ञान बक्सा। हम सभी हर साल 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाते हैं। दी अर्थ, पृथ्वी। हम पृथ्वी पर रहते हैं। यह आकार में लगभग गोल है। पृथ्वी की सतह भूमि द्रव्यमान और जल से बनी है। जल का क्षेत्रफल भूमि के क्षेत्रफल से अधिक है। कुछ स्थानों पर पृथ्वी समतल एवं सपाट है। अन्य स्थानों पर इसे पाला जाता है। पृथ्वी का अधिकांश भाग जल से ढका हुआ है। ये ब्रह्मांड में एकमात्र स्थान है जहाँ जीवन मौजूद है। इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है। ग्लोब ग्लोब पृथ्वी का मॉडल है। हमारे शिक्षक पृथ्वी के बारे में समझाने के लिए ग्लोब का उपयोग करते हैं। ज्ञान बक्सा। पृथ्वी का वजन 6000 ट्रिलियन टन है। एटमॉस्फेयर, वायुमंडल। पृथ्वी के चारों ओर वायु के आवरण को वायुमंडल कहते हैं। ये पृथ्वी को सूर्य की हानिकारक किरणों से बचाता है। लैंड, भूमि। भूमि हर जगह एक जैसी नहीं होती। ये कुछ स्थानों पर नीचा एवं समतल है तथा कुछ स्थानों पर ऊँचा है। इसमें पहाड़, पहाड़ियाँ, जंगल, रेगिस्तान, मैदान और घाटियाँ हैं। प्लेन्स, मैदान। कुछ स्थानों पर भूमि समतल है। समतल भूमि को मैदान कहते हैं। ये विस्तृत एवं समतल क्षेत्र हैं। यहाँ कई तरह की फसलें उगाई जा सकती हैं। ये खेती के लिए अच्छे हैं। यहाँ बहुत सारे लोग रहते हैं। अधिकांश शहर, कस्बे और गाँव मैदानी इलाकों में पाए जाते हैं। डेजर्ट, रेगिस्तान। रेगिस्तान वे क्षेत्र हैं जिनमें कम वर्षा होती है या पानी नहीं है। पृथ्वी के ये भाग रेत से ढके हुए हैं। रेगिस्तानों में वर्षा लगभग नहीं के बराबर होती है। उनके पास बहुत कम पौधे हैं। ऊंट जैसे कुछ जानवर पाए जाते हैं। वहाँ अधिक लोग नहीं रहते क्योंकि रेगिस्तान में जीवन कठिन है। फॉरेस्ट, वन। भूमि के कुछ टुकड़े पेड़ पौधों से आच्छादित हैं। इन्हें वन कहा जाता है। जंगलों में बड़ी संख्या में जंगली जानवर रहते हैं। ज्ञान बक्सा। ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। रेगिस्तान में कैक्टस देखा जा सकता है। हिल्स एंड माउंटेन्स, पहाड़ियाँ और पहाड़। कुछ स्थानों पर भूमि ऊँची और नुकीली होती है। इन्हें पहाड़ियाँ कहा जाता है। बहुत बड़ी पहाड़ी को पर्वत कहते हैं। चाय और कॉफी जैसी कुछ फसलें इन क्षेत्रों में अच्छी तरह उगती हैं। वैली, घाटी। पहाड़ों या पहाड़ियों के बीच स्थित भूमि का एक लंबा क्षेत्र घाटी कहलाता है। वे खेती के लिए अच्छे हैं। कोस्ट, तट। समुद्र के निकट के स्थलीय क्षेत्र को तट कहा जाता है।
बहुत से लोग तटीय क्षेत्रों में रहते हैं। ये क्षेत्र गर्म है और यहाँ की हवा गीली है। इन क्षेत्रों में नारियल के पेड़ बहुत अच्छे से उगते हैं। पोलर रीजन्स ध्रुवीय क्षेत्र ध्रुवीय क्षेत्र है। वर्ष भर बर्फ से ढका रहता है। यहाँ की जलवायु अत्यंत ठंडी है। इन क्षेत्रों में बहुत कम पौधे उगते हैं। एस्किमो नामक एक प्रकार के लोग यहाँ बर्फ की सिल्लियों से बने घरों में रहते हैं। इन घरों को इग्लू कहा जाता है। ज्ञान बक्सा, ध्रुवीय भालू और सील ध्रुवीय क्षेत्रों में रह सकते हैं। वाटर, जल, पृथ्वी का एक बड़ा भाग जल से ढका हुआ है। यह विभिन्न रूपों जैसे नदियों, झीलों, तालाबों, समुद्रों और महासागरों में पाया जाता है। पानी हमारे लिए महत्वपूर्ण है। हमें पीने, खाना पकाने, कपड़े धोने, नहाने और सफाई के लिए पानी की आवश्यकता होती है। रिवर, नदी, बहते जल की एक बड़ी धारा को नदी कहा जाता है। पहाड़ों पर बर्फ पिघलती है और नदियां बनाती है। लेक, झील, ये भूमि से घिरा हुआ एक बड़ा जल निकाय है। झीलों को अपना पानी नदियों और वर्षा से मिलता है। सी, समुद्र समुद्र एक बहुत बड़ा जल निकाय है जो पृथ्वी के महाद्वीपों और द्वीपों को घेरे हुए है। ये सागर से भी छोटा है। समुद्र का पानी खारा है। ओशन, महासागर महासागर पृथ्वी पर पानी का सबसे बड़ा भंडार है। समुद्र का पानी भी खारा होता है। पृथ्वी पर पांच महासागर हैं।